अगली कवरें बात करते हैं रीवा की जहां स्याम शाह मेडिकल कॉलेज के स्थापना 1963 में हुई थी कॉलेज के निकले छाथ पूरे देश के साथ विदेशों में भी अपनी सेवाएं दे रहे हैं स्याम साह मेडिकल कॉलेज का गोल्डन जुबले एर 2013 में मनाए गया था इंदुलकर ने जानकारी देते हुए बताय कि लगभग 125 पूरा छात्रों ने आने की सहमती दे दी है कारकरम में कई सांस्कृतिक और अन कारकरमों का आयोजन किया जाएगा आईए आपको सुनाते हैं आयोजित होने वाले कारकरम के संबन में डॉक्टर मनोज इंदुलकर ने क्या जानकारी दी है यहां हम लोगों ने गोल्डन जुबली का जो एक इसका नाम हम लोगों ने गोल्डन जुबली उस्साव रखाएगा और हमारे डिपार्ट मेडिसिन को प्रारों में पचास साथ पूरे हो गए हैं उसी उपलक्ष में हम लोग इसका आयोजन कर रहे हैं इससे कि आपको विदीदे क्या हमारा जो मेडिकल कॉलेज इसका घ्टन हुआ था और 2013 में मेडिकल कॉलेज का गोल्डन जुबली सेलेबरेशन किया गया था इस तरह से इस विभाग में जो प्रथम हमारे पॉस्गेज स्टूरेंट्स पास हुए तो 71 में पास हुए तो इस तरह से हम लोगों ने 2021 में गोल्डन जुबली सेलेबरेशन का आयोजन करने की प्लान किया था परन्तु कोविट के वज़ा से इस वर्ष हम लोग इसको आयो करती दिये जो बाहर से यहां पधार रहेंगे और जिनांग सोला को हमारे विभाग में एक इंडरेक्ट्व सेशन एक हमारे जो रिटारेट प्रोफेसर इमके जिन साब उनके द्वारा उद्धन रहेगा एवं जाने माने वियंकार पदमश्री डॉक्टर ज्यान चतुरवे में हम लोगों ने एक कंटिनिशन में मेडिकल एजुकेशन का प्रोग्राम आयज्योत कि है जिसमें विभागों के हमारे हैट अगड़िपांड हमरे पीजी और शहर के जितने भी हमारे जानेवाने फिजीशन हैं उनको हमने आमंत्रित किया एगा तरपश्चा 17 तारीक को ह हमारे जितने यहां के टीचर से इंकुड़िंग डिपांड मेडिसीन के उनका एवम जो रिटायर टीचर से जो शहर में भी है और शहर के बाहरे उनको हमने आमंत्रित किया और उनका फैलिस्टेशन होगा और इसके अलावा जो हमारे विभाग से जुड़े हुए हमारे कलर दूबिनी आएंगे उनका अपना इंट्रोड़क्शन प्रोग्राम होगा पिदेश से भी हमारे यहां पर कई अलुमिनी जा रहे हैं जो हमारे टेनी में हैं मुंबई में हैं और विभिन स्थानों में हैं वो लोग यहां पढ़ा रहे हैं और एक यह हम इसको एक उस्सा पिकनिक के लिए जाना जाता है तो वो जो तीस साल पूर जो जहां पर पढ़ते थे वो लोगों को भी हम उनको उसका वाइट टाइगर का इंस पे पिकनिक के रुपे ले जाते हैं